अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक नई रेसिपी के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ chicken bread patties की रेसिपी। इतनी मज़ेदार ये बनती हैं, बेकरी से कई गुना बेहतर आप घर पर बना सकते हैं और इतनी इजी रेसिपी है ये, विदाउट चीज़ हम इसको बनाएंगे लेकिन इसमें जो फ्लेवर आएगा वो चीज़ी ही होगा और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली ये रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर सबसे पहले मैंने Oil ले लिया है टू टेबल स्पून के बराबर। जैसे ही ये थोड़ा सा गर्म होगा तो हमने इसमें ऐड कर देना है अदरक पाउडर और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे लहसुन पाउडर। अगर ये आपके पास मौजूद नहीं है तो आप फ्रेश भी दोनों चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। साथ ही इसके ऐड कर देंगे कुटी हुई लाल मिर्च और यही आपने ऐड करनी है, पिसी हुई लाल मिर्च आप ऐड मत कीजिएगा। इसकी बस हल्की सी हमने कुकिंग करनी है, फ्लेम को हाई मत कीजिएगा वरना ये फ़ौरन से जल जाएगी और कड़वा सा टेस्ट आना स्टार्ट हो जाता है। अभी हमने इसमें ऐड कर देनी है बंद गोभी और बारीक कट की हुई बंद गोभी है, साथ ही हम ऐड कर देंगे शिमला मिर्च। दोनों बहुत ही नेसेसरी हैं इस रेसिपी के लिए, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। अच्छी तरह से मिक्सिंग कर लेंगे। इतनी क्विकली ये रेसिपी बन जाती है, आप इनको बनाकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं और जब आपका दिल करे आप इसको फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। तो एक दफ़ा बना लीजिए और तकरीबन वन वीक तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है बॉयल चिकन, श्रेडेड है ये, और इसे बस जस्ट मैंने नमक डाला था और बॉयल कर लिया था। अब इसमें मैंने ऐड कर दी है काली मिर्च, साथ ही मैं इसके ऐड कर दूँगी नमक और अकॉर्डिंग टू your test है दोनों चीज़ें। और इसके बाद हमने एक दफ़ा से दोबारा से मिक्सिंग करनी है। पहले हम इसमें ऐड कर देंगे Garam masala और ये ज़रूर ऐड कीजिएगा, बहुत अच्छी सी खुशबू भी आएगी और फ्लेवर भी थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। इतनी परफेक्ट और क्रिस्पी आपकी पैटीज़ बनेंगी और अंदर से जो फीलिंग होगी बहुत ही मज़ेदार होगी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छी तरह से मैंने मिक्सिंग कर ली है, एक साथ ही हमने सारी चीज़ें नहीं ऐड करनी, ग्रेजुअली ऐड करेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी मैदा और जितनी भी क्वांटिटी है साथ में मेंशन कर दूँगी, उसी हिसाब से आपने ऐड करते जाना है। अब यहाँ पर हमने मैदे के साथ इन चीज़ों की अच्छी तरह से कुकिंग कर लेनी है, तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए, ताकि मैदे का कच्चापन दूर हो जाए। इस टाइम पर मिक्सिंग बहुत अच्छी तरह से कीजिएगा ताकि जो मैदा है वो अच्छी तरह से कुक हो जाए। और इसके साथ ही हमने इसमें फिर बाद में दूध ऐड करना है और एक सॉस ही बन जाएगी अंदर, लेकिन ज़्यादा लिक्विड ही नहीं रखेंगे इसे हम। यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से मैंने मैदे के साथ इनकी भुनाई कर ली है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दूध। ये तकरीबन फोर टेबल स्पून के बराबर है। जैसे ही ऐड करेंगे साथ ही मिक्सिंग कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि कोई भी लम्स वगैरह ना बने। वैसे तो नहीं बनेंगे क्योंकि हमने सब्जियों में ही इसे ऐड किया है, चिकन में ऐड किया है। अगर हम अलग से करें तो हमें ज़्यादा कुकिंग करनी पड़ती है, जिस तरह से मैदे और दूध को मिक्स किया जाता है और वाइट सॉस बनाई जाती है। लेकिन इस टाइम पर करेंगे तो इजीली ही आपकी ये कुकिंग हो जाएगी। बस अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और अब हमने सॉसेज ऐड करनी है। सबसे पहले ऐड करेंगे chilli sauce इसके बाद मैं ऐड कर दूंगी इसमें soya sauce. इसमें विनेगर ऐड नहीं करेंगे। तकरीबन आपने फोर फोर टेबल स्पून इनको ऐड कर देना है और अच्छी तरह से मिक्सिंग करनी है। बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा, जूसी अंदर ये बनेगी फिलिंग और खाने में बहुत ही टेस्टी होगी। आप देख सकते हैं कि अभी से ही ये बहुत ही टेस्टी लग रही है। दूध ऐड कर देने के बाद इसकी हमने अच्छी तरह से कुकिंग करनी है तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए, ताकि अच्छी तरह से ये कुक हो जाए। बस ये रेडी हो चुका है। अब हमने क्या करना है, हमें चाहिए होगी Bread, क्योंकि Bread से ही हम patties रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है। अगर आपके पास कटर है कटर ले लीजिए, गिलास है वो ले लीजिए, और इसके जो एजेस हैं उससे हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे और जो अंदर वाला पार्ट है वो हम यूज़ कर लेंगे। बहुत ईजीली कटिंग हो जाती है। जितनी भी patties आप बनाना चाहते हैं आप रेडी कर लीजिएगा। हमें एक पैटी बनाने के लिए टू पार्ट्स चाहिए होंगे Bread के, और इनके जो एजेस हैं उससे हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे, वेस्ट मत कीजिएगा। ब्रेड्स की मैंने कटिंग कर ली है, तो यहाँ पर मैं तकरीबन तीन patties रेडी कर रही हूँ और उसके लिए मैंने छः ब्रेड्स को यूज़ किया है। अब इसका जो एक पार्ट है उस पर Ketchup लगा देंगे। कौन सा फ्लेवर आप यूज़ करना चाहते हैं आप अपने मुताबिक यूज़ कर लीजिएगा। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो चिली यूज़ कर लीजिएगा, आप पर डिपेंड करता है। अच्छी तरह से Ketchup को स्प्रेड कर देंगे और अगर आप चाहें तो मायोनीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन Ketchup का ही फ्लेवर काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगा तो Ketchup ही यूज़ कीजिएगा। और इसके ऊपर अब हमने रख देनी है फिलिंग जो हमने chicken की रेडी की है। बहुत ही टेस्टी फिलिंग है ये। इस तरह से बस उठाकर आप दो दो चम्मच रख दीजिएगा और बहुत ही इजीली ये सेट हो जाती है। और जब आप इसको फ्राई करेंगे तो अंदर से ये और ज़्यादा टेंडर हो जाएगी, जूसी हो जाएगी। जब ये गर्म होगी तो यहाँ पर देखिए इसको मैं स्प्रेड कर दूँगी अच्छी तरह से। बहुत क्विकली आप इसको रेडी कर सकते हैं। अगर आपके घर में थोड़ी सी सब्जियां मौजूद हैं और chicken मौजूद है तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। बहुत ही परफेक्ट रेसिपी ये बनती है और खाने में भी बहुत लजीज होगी, बच्चों को बहुत पसंद आती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक दफ़ा से दोबारा हम इसके ऊपर Ketchup लगा देंगे। Ketchup लगाने के बाद जो हमने पार्ट रखा हुआ है Bread का वो उठाकर इसके ऊपर रखेंगे और अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे ताकि ये बाइंड हो जाए अच्छी तरह से। अभी हमने एक स्लरी भी रेडी करनी है, उसमें इसको डिप करेंगे और ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करेंगे तो ये बहुत परफेक्ट बन जाएंगी patties. तो देखिए कितनी अच्छी फीलिंग बनी है इसकी। यहाँ पर देखिए मैंने ब्रेड क्रम्स रेडी कर लिए हैं, जस्ट इनको मैंने चॉपर में डाला था जो इसके एजेस थे, और ब्रेड क्रम्स घर में इजीली रेडी हो जाते हैं। ये मैदे की मैंने स्लरी बनाई है, इसमें नमक मिर्च कुछ भी ऐड नहीं किया, जस्ट मैदा है और पानी ऐड किया था। थोड़ा सा थिक रखिएगा, ज़्यादा थिक स्लरी नहीं करेंगे, बस इतनी अपने कंसिस्टेंसी रखनी है कि जब हम इसको डिप करेंगे तो अच्छी तरह से इसके ऊपर कवर हो जाए और ना ज़्यादा पतला रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने ब्रेड की जो पैटी बनाई थी इसमें अच्छी तरह से डिप कर लेंगे। डिप करने के बाद हमने इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स की कोटिंग कर लेनी है बहुत अच्छी तरह से। इसके जो कॉर्नर्स हैं उनमें भी आपने अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स लगाने हैं। अच्छी तरह से इसको कवर कर देंगे हर साइड से ब्रेड क्रम्स से और ब्रेड क्रम्स की कोटिंग आपने बहुत अच्छी तरह से भर भर के करनी है और कोई भी पार्ट आपने खाली नहीं रहने देना। इस टाइम पर ये थोड़ी सी सॉफ्ट होती है, लेकिन जैसे ही आप इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स लगाएंगे तो ये बिल्कुल इजीली हैंडल हो जाएगी और थोड़ी देर रखेंगे तो स्लरी भी ड्राई होगी और उसके बाद आप फ्राई कर लीजिएगा। बहुत इजीली आप फ्राई कर सकते हैं इसे। यहाँ पर देखिए मैंने Oil गरम करने के लिए रख दिया है नॉर्मल टू मीडियम फ्लेम पर और इसको हमने ऐड कर देना है और एक एक करके ऐड करेंगे। अगर आपका फ्राई पैन बड़ा है तो आप दो दो करके ऐड कर लीजिएगा। एक साइड अच्छी तरह से फ्राई करिएगा, उसके बाद इसे टर्न कर लेंगे। बहुत ही परफेक्ट सा कलर दे देंगे, गोल्डन ब्राउन सा। तो देखिए एक साइड कुक हो चुकी है तो मैंने इसे टर्न कर लिया है। इतनी परफेक्ट ये पैटी बनती है कि आप कोई भी बर्गर भूल जाएंगे और इस पैटी को खाना बहुत पसंद करेंगे। तो देखिए ये हमारी पैटी रेडी हो चुकी है। दोनों साइड से मैंने बहुत ही परफेक्ट कलर दे दिया है। इसका कुकिंग टाइम भी तकरीबन चार से पाँच मिनट है और फटाफट से ये रेडी हो जाती है। बस जो हमने इसकी फिलिंग है उसको ज़्यादा टाइम देना है, वो जितनी परफेक्ट होगी तो हमारी patties भी बहुत ही खाने में मज़ेदार होंगी। ये देखिए हमारी पैटी रेडी हो चुकी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।